समस्याओं के निप्टान के लिए भी हमने धेर सारे किये हैं साधी रोजगार पदोनती के जुखे वादे और पहचान गलत पहचान प्रगत करकर जो यौम सम्मद्ध बनाते थे उसको अपराद की स्रेणी में पहली बार नरेंद्र मोजी सरकार दाए जैंग रेप के सभी माम में 20 साल की सजाया आज इवन कारावास का प्रावदान किया है जो आज नहीं है 18 वर्ष से कम आवी की बच्चियों के मामले में मृत्युदंड का भी पावड़ मानेवर मॉब लिंचिंग का बड़ा सोर मचा है हमने उसको कैरफुली करा है मॉब लिंचिंग के लिए भी 7 स आज इवन कारावास और रुत्युदंड तीनों का प्रोविजन करकर हम प्रावदान मानने वर लाए से स्नेचिंग के लिए चाहे मोबाईल का हो चाहे महिलाओ की चेन का हो कोई प्रावदान नहीं था बहुत सारे लोग छुग जाते थे क्योंकि वो चूरी भी नहीं होती से से जन्र Nag讲 Marticon का प्रावदान भी नहीं था अब शेलिव नहीं ज्यूंकी से स्नेचिंग का भी प्रावदान ले याऊन हिंसा के मामले में Пीडीत का बैयान कंपल्शरी कर दिया गया है और याऊन उत्पिडन के मामले में बैयान का वीडियो रैकोरी भी माने वर्फ पुल जादी को अपना स्टेटस बेजना पड़ेगा साथ वर्स या उससे अधिक के कारावास का केस अगर विड्रो करना है तो पीडिक को सुने बगर कोई भी सरकार इसको विड्रो नहीं कर पाएगी तमस्याओं के निप्टान के लिए भी हमने धेर सारे किये हैं साधी रोजगार पदोनती के जुखे वादे और पहचान गलत पहचान प्रगत करकर जो यौम संबंद बनाते थे उसको अपराद की स्रेणी में पहली बार नरेंद्र मोदी सरकार दाएग गैंग रेप के सभी मामलों में 20 साल की सजाया आज इवन कारावास का प्रावदान किया है जो आज नहीं है 18 वर्ष से कम आवी की बच्चियों के मामले में मृत्युदंड का भी पावदा है मानेवर मॉब लिंचिंग का बड़ा सोर मचा है हमने उसको कैरफुली करा है मॉब लिंचिंग के लिए भी 7 साल आज इवन कारावास और मृत्युदंड तीनों का प्रोविजन करक स्नेचिंग के लिए चाहे मोबाई का हो चाहे महिलाओ की चेन का हो कोई प्रावदान नहीं था बहुत सारे लोग छुख जाते थे क्योंकि वो चोरी भी नहीं होती थी सेचिंग का प्रावदान भी नहीं था अब सेचिंग का भी प्रावदान लेर यह उन हिंसा के मामले मे पीडित्य का बयान कंपल्सरी कर दिया गया है और यह उत्पिडन के मामने में बयान का विडियो रेकोडिंग भी अब कंपल्सरी कर दिया है मानेवर पुलीस को 90 दिन में जिसने फर्याद की है इसका स्टेटस देना हमने कंपल्सरी कर दिया है 90 दिन में उसका स्टेटस देना पड़ेगा और हर 15 दिन में फर्यादी को अपना स्टेटस बेजना पड़ेगा साथ वर्स या उससे अधिक के कारावास का केस अगर विड्रो करना है तो पीडित को सुने बगर कोई भी सरकार इसको विड्रो नहीं कर पाएगी